हमारे Terrace Garden में आप सभी का स्वागत है। जो हमें फर्स्ट केयर लेनी है इस बाबत में, वो है पहले जो हमारे झाड़ होते हैं उनकी मिट्टी की खुरपनी करनी हर पंद्रह दिन में, और उन्हें हर पंद्रह दिन महीने में फर्टिलाइज़र भी देना होता है। अब जो नेक्स्ट पॉइंट आता है वो आता है वाटरिंग। वाटरिंग में सारे प्लांट्स को, थोड़े प्लांट्स को कम, थोड़े प्लांट्स को ज़्यादा, ऐसे वाटरिंग की जो ये होता है प्रोसेस वो वैरी करती है। जैसे कि अब जो रोज़ प्लांट्स होते हैं उन्हें हम आ, कम पानी डालना होता है। अगर गलती से ज़्यादा पानी हो जाता है तो वे मर जाते हैं, उनकी लाइफ कम हो जाती है। अगर वो झाड़ बारिश में ज़्यादा देर रह जाए, उसमें ज़्यादा पानी हो जाए, तो हमें बारिश के दिनों में उसे ज़्यादा पानी नहीं, पानी ही नहीं डालना है जब तक वो मिट्टी सूख नहीं जाती। अब जो अगला पॉइंट आता है वो आता है सनलाइट। हमारे पेड़ों को जो सनलाइट होती है एक समान नहीं लगती है। अब कुछ पेड़ होते हैं जिनको सनलाइट बिल्कुल ही नहीं चलती, यानी ना के बराबर चलती है, जैसे खाऊ के पत्ते, मनी प्लांट, गिलोय और कुछ शो के झाड़, उनको सनलाइट तो ना के बराबर ही चलती है। जो झाड़ों की नेसेसिटी होती है उसके ही हिसाब से हमें उन्हें फर्टिलाइज करना होता है। हम हमारे घर के भी जो कुछ फर्टिलाइजर्स होते हैं वो भी हमारे पेड़ों को दे सकते हैं, जैसे कि तुरटी, वेजिटेबल पिलॉफ मिक्सर में से निकाल के हम हमारे पेड़ों को दे सकते हैं, पर हफ्ते में एक बार एक चम्मच आदि। और जो गांडूल खत होता है वो भी हमारे पेड़ों के लिए बहुत अच्छा होता है। फर्टिलाइज़र के इस्तेमाल से हमारे जो पेड़ होते हैं उनकी ग्रोथ होती है, उनमें इम्यूनिटी भी आती है। अगर वो फूल का पेड़ हो तो उसे बहुत मात्रा में फूल आते हैं, और अगर सब, सब सब्जियों का पेड़ रहा तो सब्जियां भी अच्छी क्वांटिटी में आती है। दो महीनों में हमें जो कीटनाशक का स्प्रे होता है वो भी करना होता है, और जो सब और वो झाड़ों की कटिंग भी अच्छे से करनी होती है। जो म्यूज़िक थेरेपी है वो भी हमारे पेड़ पौधों के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद है, और इस म्यूज़िक से उन पेड़ पौधों का हमसे लगाव जुड़ता है। और आपके घरों में अगर जगह कम है पर आप पेड़ लगाना चाहते हैं तो स्नेक प्लांट, मनी प्लांट और पाम ट्री तो ज़रूर लगाइएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा मात्रा में हमें ऑक्सीजन देते हैं और हमें पोल्यूशन से भी बचाते हैं।
और अगर आप किसी को गिफ्ट देना चाहते हैं तो प्लांट्स देने का जो ऑप्शन है बहुत अच्छा है। Save tree, save environment, save nation. Thank you.